खबर मर्धिप्रदेश के रीवा से है किसानों को उनकी उपचका उचित मुल्य देने के लिए निर्धारिस समर्थन मुल्य पर धान का उपारजन 28 नवंबर से किया जाएगा जौरा और बाजरा का उपारजन 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक किया जाएगा धान उपारजन की अंतिम्तिती 16 जनवरी 2023 ने धारित की गई है इस संबन में अपर कलेक्टर शैलिंडर सिंग ने बताया कि समर्थन मुल्य पर धान खरीदी के लिए केंडर स्थापित किये गई है जिले में 65,000 से अधिक किसानों ने समर्थन मुल्य पर धान खरीदी के लिए पंजियन कराया है इनका सत्यापन किया जा चुका है अपर कलेक्टर ने बताया कि FAQ धान के लिए 2040 रुपे प्रती कुइंटल का समर्थन मुल्य निर्धारित किया गया है धान खरीदी के लिए सभी केंडर में तॉल काटे और बारदाने उपलब्ध करा दिये गए हैं जिले में सहकारी समितियों के माध्यम से धान का उपारजन किया जा रहा है पंजीकरत किसान अपनी धान बेचने के लिए रेजिस्टर्ड मुबाइल नमबर या MP Online कियोस्क सैंटर से दिनांक और समय का निर्धारन करके स्लोट बुक कर सकते हैं स्लोट बुकिंग की सुविधा 23 नमबर से शुरू हो गई है धान का उपारजन करने के लिए खरीदी केंद्र आते समय किसान असुविधा से बचने के लिए अपने पंजीन की रसीद, स्लोट बुकिंग पावती, आधार कार्ड और पंजीकरत मुबाइल अपने साथ रखें उपारजन केंद्र प्रभारी और किसान द्वारा बायोमेट्रिक अथवा OTP सत्यापन के बाद ही खरीदी की पावती जारी होगी इसे किसान अपने पास सुरक्षित रखी अपर कलेक्टर ने जिला आपूर्ती अधिकारी, जिला प्रबंधक नागरिक आपूर्ती निगम तथा महा प्रबंधक जिला सहकारी बैंक को सभी खरीदी केंद्रों में उपारजन के लिए आवश्यक व्यवस्थाय सुनिश्चित करने के निर्देश दिये हैं बुलिट रिपोर्टर के लिए बिरु रिपोर्ट रिवा धान खरीदी के लिए कलेक्टर महोजाय ने इस समीती बनाई है जिसका की चेर्मेन अपर कलेक्टर सामाने तब अधिन रूप से खुटा है तो उस समीती के माध्यम से हम लोगों ने इस बार बैता दंचे धान खरीदी करने के उद्देश से लगबग 100 केंद्रों की स्थापना करके प्रस्ताव भीजय आ चुका है पिछली बार 124 केंट इस बार भी हमारा प्रयास है कि 124 अधिक केंद्रों की स्थापना की जाए यहां पर कि किसानों से अच्छे रंग्च दान खरीदी की जा सके उसके लिए वहां मसीने लगाई ग सब्सक्राइब करते हैं तो उसके अनुपात में जो बार्दाने केंद्रों पर बिजवादी गई है पंजियन केंद्रों पहले क्रस्कों का पंजियन हुआ है और एक बहता डंग से अच्छे डंग से सांतिक पुन रूप से किसानों को पूरी सुबिदा देते हुए छाया क करके पानी की वश्था करके वहाँ बैसा करके अच्छे डंग से धान खरीदी कराने की शाश्वन की मन्सा है और उसी मたग करवाही करें नए वीडियोस अवं ताजी खबरें मिलती रहें इसके लिए हमारी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना न भूली